और सबी देश इस राश्रिक के साथ मित्रता स्थापित करने हेतु लालायत है। विश्व का सबसे जीवन लोकतंत्र आत्मनिर्बर भारत के रूप में स्वावलंबी बनाने की राह पर अग्रसर है। तो ये वैश्विक नेतरुत्व में सीर्चस्तान प्राप्त उसनेता की दूर दर्चिता का ही परिणाम है। और वे है हमारी प्रुय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी। अब हम हमारे यशिश्वी प्रधान मंत्री श्री नेंद्र मोधीजी से अनुरोद करते हैं कि ते इस शुब अवसर पर हमें संबोधित करें। भारत देशानि मरिंत महोनतंगा रूपुदि दुतना प्रधान मंत्रिगारनी संवाशिंच वलसंदिगा सविनिंगा को उर्क नामुँदू भारत माता की, भारत माता की, तेलंगरा की गवर्णर, तमिल साइज सौंदर राजन जी, केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे साथी, अस्वीनी वैश्णव जी, इसी तेलंगरा की धरती के पुत्र, और मंत्री परिशत में मेरे साथी, स्री जी किशन रेड़ी जी, बहुत बड़ी संख्या में आये हुए, तेलंगरा के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, प्रिय म मैना, सोधरा, सोईदरी, मनुलारा, मी अन्री की नरुदय पुर्वार, नमस्कार मिलू, महान क्रांती कारियों की धर्ती, तेलंगरा को मेरा शत्शत्प्रणाम, आज मुझे तेलंगरा के विकास को और गती देने का पुनह सवभाग्य मिला, थोड़ी देर पहले ही, तेलंगरा आंधर प्रदेश को जोडने वाली, एक और वंदे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाई गई है, ये आधुनिक ट्रेन अब भाग्य लक्ष्मी मंदिर के शहर को बगवान स्री वेंक टेश्वर धाम तिरुपती से जोडेगी, यानि एक प्रकार से ये बंदे भारत एकप्रेश, आस्था, आधुनिक्ता, टेक्नोलोजी और टुरिजम को कनेक करने वाली है, इसके साथ ही आज यहां ग्यारा हजार करोड रुपिय से अधिक के प्रोजेक्स का लोकारपन और श्रान्यास हुआ है, ये तिलंगना की रेल और रोड कनेक्टिविटी से जुड़े प्रोजेक्स हैं, हेल्ट इंफ्रसेक्टर से जुड़े प्रोजेक्स हैं, मैं विकास के इन सभी प्रोजेस के लिए आपको तेलंगना की जनता को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, शुब कामणाय देता हूँ साथियों, तेलंगना को अलग राज्य मने करीब करीब उतना ही समय हुआ है, जितने दिन केंद्र में एंडिये की सरकार को हुए है तेलंगना के निर्माण में, तेलंगना के गठन में, जिन्ड सामान्य नागरी को ने, यहां की जनता जनार्गन ने योगदान दिया है मैं आए थिर एक बार, कोटी कोटी जनों को आदर पुर्वक नमन करता हूँ तेलंगना के विकास को लेकर, तेलंगना के लोगों के विकास को लेकर, जो सपना आप ने देखा था तेलंगना के नागरी को ने देखा था, उसे पूरा करना केंद्र की एंडिये सरकार, अपना करतव्य समझती है हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास के मंत्र को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं हमने पूरा प्रयास किया है, कि भारत के विकास का जो नया मोडल बीते नव वर्षों में विक्सित हुआ है उसका लाप तेलंगणा को भी जादा से जादा मिले इसका एक उधारन हमारे शहरों का विकास है बीते नव वर्षों में हैं, हैदराबाद में ही करीब सतर किलोमेटर का मेट्रो नेटवर्क बनाया गया है है, हैदराबाद मल्टी मोडल ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम MMTS पर भी इस दोरान तेजी से काम हुआ है आज भी यहाँ तेरा MMTS सर्विस शुरू हुई है MMTS का तेजी से विस्तार हो इसके लिए इस वर्क के केंद्र सरकार के बिजेट में तेलंग अना के लिए छैसो करोड रुपी रखे गए है इससे हैदराबाद, सिकंद्राबाद सहीद आस पास के जीलों के लाखो साथियों की सुविधा और बढ़ेगी इससे नए बिजनेस हब बनेंगे नए इलाकों में इन्वेस्टमेंट होना शुरू होगा साथियों सो साल में आई सबसे बड़ी गंबीर महामारी और दो देशों के युद्ध के बीच आज दुनिया भर की अर्थे बबस्ताओं में बहुत तेज गती से उतार चड़ाव हो रहा है इस अनिश्चित्ता के बीच भारत दुनिया के उन देशों में से एक है जो अपने इंफ्रास्रेक्टर को आधुनिक बनाने के लिए रेकोर्ड निवेश कर रहा है इस साल के बजेट में भी 10 लाख करूड रुपिये आधुनिक इंफ्रा के लिए अलर्ड किये गए है आज का नया भारत 21 वी सदी का नया भारत तेजी से देश के कौने कौने में मोडन इंफ्रा बना रहा है तेलंगना में भी बीते नव वर्षों में रेल्वेश बजेट में लगभग सत्रा गुना की वृद्धी की गई है अभी अस्विनी जी आंकड़ा दे रहे थे इसे नई रेल लाइन बिछाने का काम हो रेल लाइनों की डबलिंग का काम हो या फिर इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो सभी कुछ रिकॉर्ड तेजी से हुआ है आज जिस सिकंद्राबाद और महबुब नगर के बीच रेल लाइन की डबलिंग का काम पूरा हुआ है वो इसी का उदाहरन है इसे हैदराबाद और बैंगलोरू की कनेक्टिविटी भी बहतर होगी देज भर के बड़े रेल्वे स्टेशनों को आधोनिक बनाने का जो अभियान शुरू हुआ है उसका लाब भी तेलंगना को मिल रहा है सिकंद्राबाद रेल्वे स्टेशन का विकाज भी इसी अभियान का हिस्सा है साथियों रेल्वे के साथ ही केंद्र सरकार द्वारा तेलंगना में हाइवे का डेटवर्ग भी तेज गती से विक्सित किया जा रहा है आज चार हाइवे प्रोजेस का सिलान नयास यहां हुआ है तेइस सो करोड की लागत से अकल कोट करनोल सेक्शन को हो तेरा सो करोड की लागत से महभूम नगर चिंचोली सेक्शन का काम हो करिम 900 करोड रुपिय की लागत से कलवा कुर्ति कॉलापूर हाइवे का काम हो 27 करोड की लागत से खम्मम देवरापेले सेक्शन का काम हो केंद्र सरकार तेलंगरा में आदुनी नेशनल हाइवे निर्मान के लिए पूरी शक्ती से जुटी है केंदर सरकार के निरंतर प्रयास की वज़े से आज तेलंगना में नेशनल हाइवे की लंबाई दो गुनी हो चुकी है साल 2014 में जब तेलंगना काम निर्माण हुआ था सब यहां पचीस सो किलोमिटर के आसपास नेशनल हाइवे थे आज तेलंगना में नेशनल हाइवे की लंबाई बढ़ करके पांच हजार किलोमिटर पहुँच गई इन वर्षों में केंदर सरकार ने तेलंगना में नेशनल हाइवे बनाने के लिए करीब करीब 35,000 करोड रुपिये खर्च किये है इस समय भी तेलंग अना में 60,000 करोड रुपिये के रोड प्रोजेक्स पर काम चल रहा है इसमें गेम चेंजर हैदराबाद रिंग रोड का प्रोजेक्स भी शामील है साथियों केंद्र सरकार तेलंग अना में इंदस्ट्री और खेती दोनों के विकास पर बल दे रही है टेक्स्टाइल ऐसा ही उद्योग है जो किसान को भी और मदूर को भी दोनों को बल देता है हमारी सरकार ने देश भर में साथ मेगा टेक्स्टाइल पार्क बनाना तै किया है इन में से एक मेगा टेक्स्टाइल पार्क तेलंगना में भी बनेगा इसे युवाओं के लिए नए रोजगार का निर्मान होगा रोजगार के साथ साथ तेलंगना में शिक्षाव और स्वास्त पर भी केंद्र सरकार बहुत निवेश कर रही है तेलंगना को अपना एम्स देदे का सोभाग्य हमारी सरकार को मिला है एम्स बीबी नगर से जुड़ी अलग-अलग सुविधाओं के लिए भी आज काम शुरू हिये है आज के ये प्रोजेक्ट तेलंगना में इज अफ ट्रावेल, इज अफ लुइमिंग और इज अफ दूइंग बिजनेस तीनों को बढ़ाएंगे हाला कि साथियों केंद्र सरकार की इन कोशिशों के भीश मुझे एक बात के लिए बहुत पीड़ा है, बहुत दुख होता है, दर्द होता है केंद्र के जाजातर प्रोजेक्ट में राज्य सरकार से सयोग न मिलने के कारान हर प्रोजेक्ट में देरी हो रही है विलंब हो रहा है, इससे नुक्षान तेलंगना के लोगों का, आप लोगों का हो रहा है मेरा राज्य सरकार से आगर है कि व्यों विकास से जुड़े कारियों में कोई बाधा ना आने दे विकास के कारियों में तेजी लाएं, भाई और भेनों, आज के नए भारत में देश वास्यों की आशाये, आकांशाये, उनके सपने पूरे करना हमारी सरकार की प्रात्विक्ता है हम दिन राद मेहनत करके इसी कोशिश में जूटे हैं लेकिन कुछ मुठी भर लोग विकास के इनकारियों से बहुत बोखलाए हुए हैं ऐसे लोग जो परिवारबाद, भाई भतिजाबाद और प्रश्टाचार को पोशित करते रहे उन्हें इमानदारी से काम करने वालों से परेशानी हो रही है ऐसे लोगों को देश के हित से, समाज के भले से कोई लेना देना नहीं है ये लोग सिर्फ और सिरफ अपने कुनबे को फलता फुलता देखना पसंद करते हैं हर प्रजेक में, हर इन्वेस्टमेंट में ये लोग अपने परिवार का स्वार्थ देखते हैं तेलंगना को ऐसे लोगों से बहुत सतर्क रहना जरूरी है भाई और भेनों, ब्रश्चा चार और परिवारबाद एक दूसरे से अलग नहीं है जहां परिवारबाद और भाई बतीजावाद होता है बही से हर प्रकार का करप्षन फलना फुलना शुरू हो जाता है परिवारबाद, बहुशवाद का मूल मंत्र ही सब चीजों को कंट्रोल करना होता है परिवारबादी हर जवस्ता पर अपना कंट्रोल रखना चाहते है उन्हें ये बिलकुल पसंद नहीं आता कि कोई उनके कंट्रोल को चैलेंज करे आपको मैं को दान देता हूँ सीधे उनके बैंक खाते में बेजा जाता है हमने देज भर में डिजिटल पेमेंट की व्यवस्ता बढ़ाई है आखिर ये पहले क्यों नहीं हो पाता था ये इसलिए नहीं हुआ क्योंकि परिवारबादी ताकतें व्यवस्ता पर सिस्टिम पर अपना कंट्रोल छोड़ना नहीं चाहते थे किस लाभारथी को क्या लाब मिले कितना मिले इसका नियंत्रण ये परिवारबादी अपने पास रखना चाहते है इससे इनके तीन मतलब सकते थे एक इनके ही परिवार की जैजेकार होती रहे दूसरा करप्चन का पैसा इनके परिवार के पास ही आता रहे और तीसरा जो पैसे गरीब के लिए बेजे जाते है वो पैसे इनके ब्रष्ट इको सिस्टिम के अंदर बांटने के काम आ जाए आज मोदी ने ब्रष्टा चार के इसली जड़ पर प्रहार कर दिया है मुझे तेलंगना के भाई बेन बताईए आप जवाब देंगे प्रष्टा चार के खिलाब लड़ना चाहिए गि नहीं लड़ना चाहिए प्रष्टा चारियों के खिलाब लड़ना चाहिए गि नहीं चाहिए एको प्रष्टा चार से मुक्द करना चाहिए गि नहीं करना चाहिए इतना ही बड़ा प्रष्टा चारी हो कानूनी कदम उठाने चाहिए गि नहीं उठाने चाहिए प्रष्टा चारियों के खिलाब कानून को काम करने देना चाहिए गि नहीं करने देना चाहिए और इसलिए ये लोग तिल में लाए हुए है बोखला हट में कुछ भी किये जा रहे हैं कुछ दिन पहले तो ऐसे कई राजनितिक दाल को अदालत में चले गए, कौट के पास पहुंची रहे थे कि हमें सुरक्षा दो ये हमारे ब्रस्टाचार की कितावे कोई खोले नहीं कौट के पास गए कौट ने वहाँ भी उनको जटका दे दिया और का वापिस भे दिया भाई और बहनों जब सबका साथ सबका विकास की भावना से काम होता है तो सच्चे अर्थों में लोग तंत्रम मजबूत होता है तब बंची तो शोची तो पिड़ी तो को वरियता मिलती है और यही तो बाबा साव आमबेड कर का सपना था यही तो संविधान की सच्ची भावना है जब 2014 में केंद्र सरकार परिवार तंत्र की बेडियों से मुक्त हुई तो क्या परिणाम जया यह पुरा देश देख रहा है बीते नव वर्षों में देश की ग्यारा करोण माताओ बैनों बेटियों को इज़दगर टॉयलेट की सुविधा मिली है इसमें तेलंगना के भी 30 लाग से अधिक परिवारों की माताओ बैनों को भी यह व्यवस्था मिली है बीते नव वर्षों में देश में 9 करोड से अधिक बैनों बेटियों को उज़वला का मुप्त गैस कनेक्शन मिला है तेलंगना के 11 लाग से अधिक गरीब परिवारों को भी इसका लाब मिला है साथियों परिवार तंत्र तेलंगना सहीत देश के करोडों गरीब साथियों से उनका राशन भी लूट लेता था हमारी सरकार में आज असी करोड गरीबों को मुप्त राशन उपलब्द कराया जा रहा है इससे तेलंगना के भी लाखों गरीबों की भी बहुत मदद हुई है अमारी सरकार की नीतियों की वज़र से तेलंगना के लाखों गरीब साथियों को पाच लाख रुपिय तक के मुप्त हिलाज की शुविदा मिली है तेलंगना के एक करोड परिवारों का पहली बार जनदन बैंक खाता खुला है तेलंगना के डाई लाख छोटे उद्यम्यों को मीना गरंटी का मुद्रा रुण मिला है यहाँ पाच लाख स्ट्रीट वेंडर्स को पहली बार बैंक लोन मिला है तेलंगना के चालिस लाख से अधिक छोटे किसानों को पी एम किसान सम्मान निदी के तहट लगबग नव हजार करोड रुपिये भी मिले यह वो वंचित वर्ग है जिसको पहली बार बरियता मिली है प्रात्पिकता मिली है साथियों जब देश तुष्टी करण से निकल कर सब के संतुष्टी करण की तरफ बढ़ता है तब सच्चा सामाजे गिनाय जन्म लेता है आज तेलंगना सही पूरा देश संतुष्टी करण के रास्ते पर चलना चाहता है सबका प्रयास से विक्सित होना चाहता है आज भी तेलंगना को जो प्रोजेक्ट मिले है वो संतुष्टी करण की भावना से प्रेवित है सबका विकास के लिए समर्पीत है आज आदी के अमरित काल मैं विच्शित भारत के निर्मार के लिए तेलंगना का तेज विकास बहुत जरूरी है आने वाले 25 साल तेलंगना के लिए भी बहुत महत्वफून है तेलंगना के लोगों को तुष्टी करण तता प्रस्ता चान में डुमी हाई हर ताकतों से ऐसी हर ताकतों से दूर रहना ही तेलंगना के भाग्य को निर्धारित करेगा हमें एक जुढ होकर तेलंगना से तेलंगना के विकास के सारे सपनों को पूरा कर रहा है इन सारे प्रोजेश के लिए एक बार फिर तेलंगना के मेरे प्यारे भाई और भाणों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ ये मेरे लिए अत्यन संतोष की बात है इतनी बड़ी तादाद मैं इतनी बड़ी तादाद मैं तेलंगना के उजवल भविश्य के लिए तेलंगना के विकास के लिए आप हमें आशिरवाद देने के लिए है मैं आपका रदय साभार व्यक्त करता हूँ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवार